हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम राज और आप देख रहे हैं Windows Techsolutions. तो आज का टॉपिक है how to fix automatic repair error on Windows 10। तो हम स्टार्ट करते हैं। आपको जाना है एडवांस ऑप्शन के अंदर, उसके बाद आपने क्लिक करना है ट्रबल शूट के ऑप्शन पे, फिर आपने क्लिक करना है एडवांस्ड ऑप्शन पे, फिर आपने क्लिक करना है कमांड प्रॉम्प्ट पे। ठीक है, यहाँ पे आपको एक कमांड डालना है, वो है S F C space scan slash scan now, और आपको एंटर प्रेस कर देना है। तो इस कमांड से होगा क्या, आपकी वो हार्ड डिस्क को जो भी एरर है, जो भी करप्टेड फाइल है, उसको रिपेयर कर देगा। और ये प्रोसेस दस से पंद्रह मिनट चलता है। तो आप देख सकते हैं कि स्टार्ट हो गया और पाँच परसेंट कंप्लीट हुआ है अभी, तो ये हंड्रेड परसेंट तक जाएगा। तो मैं इस वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये 98% हो गया अभी, अब ये 100% कंप्लीट हो गया है प्रोसेस, और इसने सारी जो करप्टेड फाइल है उनको रिपेयर कर दिया है। उसके बाद आपने इसको कंप्लीट होने के बाद लिखना है एग्जिट। उसके बाद आपने जो फर्स्ट ऑप्शन है कंटिन्यू, ये वाला चूज़ कर लेना है, और आपका जो भी लैपटॉप या डेस्कटॉप जो भी आप यूज़ कर रहे हैं वो एक बार रीस्टार्ट होगा और जो ये एरर है ये फिक्स हो जाएगा। उसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार लाइव। ये मेरा डेस्कटॉप अभी रीस्टार्ट हो रहा है। ये जो कमांड है ये अपने लैपटॉप में भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं बिना एरर के ये मेरा जो विंडो है वो लोड होना स्टार्ट हो गया है। तो आपको बस यही एक्टिविटी यूज़ करनी है अपने इशू को सॉल्व करने के लिए automatic repair के। Thank you, thanks for watching.